Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज जो है टॉपिक काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज हम जानने वाले हैं कि आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है, फ़िलहाल क्या सोच रहे हैं और उनका जो है फाइनल डिसीजन आपके लिए क्या रहेगा। ये रिक्वेस्ट काफ़ी बार आता है कि कब वो डिसीजन ले पाएंगे, कब फाइनल फैसला हो पाएगा। So let's see, let's find out guys. तो आप उस पर्सन के बारे में प्लीज़ सोचिएगा। पूरी रीडिंग में मैं क्लूज देने की कोशिश करूंगी ताकि आपको पता चले कि ये रीडिंग आप ही के लिए ही है। Okay, but this is a general reading, so it may resonate, it may not, so take it whatever it resonates and leave the rest. Okay, तो आज लिया मैंने yellow candle. Yellow stands for positivity, hope. Definitely the colour of the sun is represented by the yellow colour. Okay, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या आपके लिए आता है। और डेफिनेटली uh, ये जो रीडिंग है मेल फीमेल सभी के लिए है। आप अगर सिचुएशन में सेपरेटेड हो, नो कांटेक्ट में हो, रिलेशनशिप में हो, हस्बैंड वाइफ हो, तभी भी आप इस रीडिंग को देख सकते हो एंड एंजॉय कर सकते हो। So let's get started. Okay, so आप उस पर्सन का तस्वीर अपने पास रख सकते हैं या डीपली उनके बारे में सोच सकते हैं ताकि आपको राइट चैनलाइज हो। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Instagram में फॉलो करें। मेरा जो दूसरा चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। So let's see. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए आप क्या मैसेजेस देना चाहते हैं एंड डेफिनेटली उनके पर्सन फिलहाल क्या सोच रहे हैं। ओके, पहले जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, मे बी आपके पर्सन के साथ आपका आ, कभी ना कभी, ठीक है, कभी ना कभी आपने इनके साथ शायद बोटिंग किया हुआ है या कोई ऐसी जगह पे गए हो जहाँ पे पानी हो या बीच के सामने आपने बैठे हो या रिवर साइड के सामने आपने बहुत ज़्यादा टाइम बिताया है शायद। आ, इस तरह से मुझे इस तरह से फील हो रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा बोट राइडिंग, ठीक है, बोटिंग का बहुत ज़्यादा लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा समय आपने उनके साथ आ, पानी से, पानी में हो सकता है swimming, <laughs> maybe in a bathtub और समथिंग वेरी नॉटी। <laughs> ओके, तो कोजी और इंटीमेट मोमेंट्स मुझे यहाँ पे नज़र में आ रहा है। काफ़ी ज़्यादा स्वीट एंड पॉजिटिव एनर्जी दिख रहा है। फिलहाल आपके पर्सन जो है ना काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव सोच रहे हैं। यहाँ पे ना मुझे लग रहा है आपके पर्सन या आपके ना हो सकता है कि ग्रे आईज हो या आप लोग लेंस पहनते हो या लाइट ग्रे या लाइट ब्लू कलर का लेंस हो सकता है।
या आपके ड्रेस हो सकता है जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे हो लाइट स्काई ब्लू या हो सकता है लाइट ग्रीन और समथिंग। अगर आप फीमेल है तो हो सकता है आपने स्कार्फ ओढ़ के रखा है या आप स्कार्फ बहुत पसंद करते हैं या आपके पार्टनर जो है ना आपको कभी ना कभी स्कार्फ गिफ्ट किए थे। हम्म। मुझे लग रहा है आपके पर्सन जो है ना यहाँ पे देखो two two directions are coming. तो ये पर्सन जब भी आपके बारे में सोचते हैं इन इनका भाग्य ही ये अपने भाग्य को कोसते रहते हैं। यहाँ पे अच्छा सा डायरेक्शन आ रहा है। So this person may be living जहाँ पे आप रहते हैं उससे वेस्ट हो सकता है रहते हैं, west to south east direction पे रहते हैं। ओके, अभी देखो टर्न हो रहा है south east to south, turn हो रहा है west south east and south या नॉर्थ के तरफ। ठीक है, अभी जो है ना फिलहाल बेचारे मैं बोल सकती हूँ या जो भी है, ये पर्सन जब भी डिसीजन लेने की कोशिश करते हैं ना, और आप दोनों का भाग्य में इस तरह से है कि ये पर्सन हमेशा फंस जाते हैं, दो दो राहें इनके सामने आ जाते हैं और ये बिल्कुल ना एकदम मैं क्या बोलूँ, this person gets totally freezed, okay, in cold, मतलब ये पूरा पत्थर जैसा बन जाता है, मतलब क्या करें इनको समझ में नहीं आता है। एंड डेफिनेटली अगर इस पर्सन ने आपको कभी ना कभी ओके, आपको दुख पहुंचाया है तो इस बात का तो इनको अफसोस है ही। दूसरी तरफ इनको लग रहा है कि आपके जैसा कोमल हृदय, जिसको बोलते हैं ना very soft hearted kind affectionate relationship, शायद इनको रेयरली मिलेगा, ना कभी मिला था ना फ्यूचर में कभी मिलेगा अगर आप इनकी ज़िंदगी में नहीं आए तो। हो सकता है इनको बहुत कुछ पैसा ये कमाए या बहुत कुछ हो सकता है, but this relationship like you, he और she will never get it. ठीक है, because you are unique in their connection. आपका जो कनेक्शन है इनके साथ काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है यूनिक है। ओके, और देखते हैं यहाँ पे ना मुझे इस तरह से दिख रहा है कि आ, आप जहाँ पे हो ओके, आसपास हो सकता है कोई झूला हो, मे बी अ स्विंग और समथिंग, या पार्क हो जहाँ पे झूला आपको दिख रहा होगा, या आपके अगर आप ऑलरेडी हस्बैंड वाइफ थे लेकिन अगर आपके बच्चे थे तो हो सकता है आपके बच्चे आपके साथ हो, बेबी, बट फिलहाल आप लोग सेपरेटेड है ड्यू टू सर्टन इश्यूज और आपको उस बात का बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। एंड मुझे <laughs> I don't want to say naughty things but still I have to say because जो मैं देख रही हूँ तो मैं बोलूँगी ना। आपके पर्सन <laughs> क्या बताऊँ, if you are female okay and watching the video, आपके पर्सन हो सकता है आपको कभी ना कभार maybe they had gifted you certain night dress और समथिंग, अंडरवेयर्स और something may be related to lingerie और समथिंग। तो मतलब आपने इंटीमेसी में हो सकता है इन, इन इनका कुछ फेवरेट इन्होंने आपको गिफ्ट किया था या आपने खुद पहना था, उस तरह से मुझे दिख रहा है। और वो ड्रेस, ओके, <laughs> उसका फ़ोटो या जो भी है, वीडियोस जो भी है, okay, cosy moments, private moments वो हो ही सकते हैं। तो शायद वो इन्होंने स्टोर करके रखा है अपने मोबाइल पे और जब भी फुर्सत मिलता है वो उनको देखते हैं। अगर इस तरह से है so please let me know in the comment section. And if you are in you are in a honeymoon period और something like that, maybe they had gifted you. ये उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी मैरिड थे, ये उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा डीप थे, ठीक है, या अभी भी हो डीप, क्योंकि अभी का रिलेशनशिप का भी बात हो रहा है। ये पर्सन मिलिट्री सेक्टर में हो सकता है या इस कोई जगह पे पोस्टेड हो सकता है जहाँ पे फॉर एग्जांपल श्रीनगर या कश्मीर, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ बर्फ़ पड़ रहा है, ठीक है, उस जगह पे पोस्टिंग हो सकता है, या उनका घर हो, या आप लोग गए होंगे, कुछ ऐसा स्नोफॉल होता है कोई भी एरिया, maybe out of the country भी हो सकता है, does not matter. Maybe in America और Canada you had planned, you had visited, इस तरह से। वी लेटर यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है, वाई लेटर यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है, आई लेटर यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है, ओ लेटर है, सी लेटर है। ओके, मुझे लग रहा है जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे and after the reading gets over, okay, आपको बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है अर्ज होगा, क्रेव होगा कि उनके साथ आप मीट करें, ठीक है, फेस टू फेस। मतलब आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील होगा और आप बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाओगे और उनसे मिलने के लिए। और आप हो सकता है कुछ लोग आप कॉल भी कर लो इस पर्सन को, अगर आप ऑलरेडी कांटेक्ट में हो तो हो सकता है आप ऑलरेडी कॉल कर लो। इस पर्सन की तरफ से मुझे कॉल का मुझे कुछ सिग्नल्स भी आ रहा है, ये शायद आपको कांटेक्ट भी करे अगर आप नो कांटेक्ट में हो। S letter is important, Leo is important. Okay, hmm, कुछ लोगों के लिए पर्सन का लोकेशन एमपी हो सकता है, मध्य प्रदेश हो सकता है, central part of India. Okay, hmm, और you are located in central part of India और maybe in the central part of Asia और any part of the continent हो सकता है, क्योंकि कहीं से भी लोग देख रहे हैं, so I can not say like that, but मुझे लग रहा है middle portion of our country. यहाँ पे देखो एक कितना ज़्यादा इस तरह से बनते जा रहा है। This is a sheep, my god, a face has come. देखो यहाँ पे देखो, I am pointing out that this, मुझे आपको नहीं लग रहा है कि रोबोट की तरह या आपको कौन सा शेप दिखाई दे रहा है, बिकॉज इट्स अ साइकोलॉजी, ठीक है। आप लोग प्लीज मेंशन करना कमेंट में आपको क्या दिख रहा है। मुझे इस तरह से दिख रहा है कि सम डेविल एनर्जी और समथिंग इविल एनर्जी आप दोनों को अलग कर रहा है।
ठीक है, someone is behind. See the picture, wow, this is this is amazing something. ठीक है, कोई बहुत लगातार कोशिश कर रहा है आप दोनों को अलग करने का। Can you see that in the light? कोई भेस बदल रहा है, आपको पता नहीं है, आपके करीब कोई हो सकता है या उनके करीब कोई हो सकता है। जिस तरह से उनका नज़र है, this is like the skeleton और something like that, unusual, something alien like. Maybe you are a star seed, और ये आपके पर्सन भी हो सकता है एक star seed. You have a life purpose, आपके साथ इनका लाइफ पर्पस है। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन के मसल्स हो सकता है, अगर आप मेल के लिए देख रहे हो, अगर आप फीमेल के लिए देख रहे हो इनका फिट बॉडी हो सकता है। ये कुछ अनयूजुअल ड्रेसेस भी पहनते हैं, आई डू थिंक सो। मुझे एक्सपेक्टेशन नहीं था कि इस तरह से कुछ आ जाएगा। मैं इसको फोटो करके दिखा दूंगी आपको। ओ my गॉड, आपको क्या दिख रहा है आप बताना। एक एक पर्सन को अलग अलग दिख सकता है। I don't know whether you know the study और नॉट, मुझे नहीं पता आप लोगों को आ, कोई बताया है कि नहीं बताया कि कैंडल रीडिंग्स में it's completely on the mind and consciousness and subconsciousness का खेल होता है, जहाँ पे अलग अलग शेप अलग अलग लोगों को दिखाई देता है based on their left brain and right brain analysis. तो अगर ये आपके पर्सन है तो ये लगातार कोशिश कर रहे हैं कि स्ट्रगल्स कर रहे हैं ताकि आप तक वो पहुंच पाए, आप तक वो अटेम्प्ट कर पाए। कुछ पॉजिटिव साइड मुझे यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल नजर आ रहा है। और अगर ये एक नेगेटिव एनर्जी है तो ये पर्सन कोई भी एक मेल हो सकता है, पुरुष हो सकते हैं, जो आप दोनों को बिल्कुल करीब आने नहीं देना चाहते। I don't know who is that male person, male member. ठीक है, और क्या देख रहे हैं? ओके, यूनिवर्स लेकिन इस पर्सन को रोकेगा अगर ये इविल है। हम्म, रोकेगा, ऑफ कोर्स रोकेगा। बार बार एरोज आने का मतलब ये है कि कुछ डायरेक्शंस आपके पर्सन्स को भी मिल रहे हैं, कुछ सिंक्रोनिसिटीज उनको भी मिल रहा है फिलहाल, और ये पर्सन जो है आपके पास आने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उनको शायद रियलाइजेशन हो चुका है। ठीक है, अगर वो डिसीजन नहीं ले रहे थे, आपको लटका रहे थे, तो ये पर्सन पूरी तरह से मुझे लग रहा है कि वाकिफ हो चुके हैं हालात से कि कौन उनका अपना है, कौन उनका पराया है। मुझे लग रहा है ये पर्सन के घर में हो सकता है या आपके घर में हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा जो चिड़िया आते हो, आइदर आप फीड करते हो या उनको फीड करने से आपको पुण्य मिल रहा है। ठीक है, you are receiving the blessings from the birds energy in the animal spirit. ठीक है, ऑल राइट।
Okay okay. किसी को मुझे लग रहा है यहाँ पे स्विमिंग पसंद होगा या बाथरूम सिंगर मुझे लग रहा है कोई यहाँ पे बाथरूम सिंगर हो सकता है। Okay all right I do find someone wearing a helmet and helmets किसी को maybe और your person wear helmet या आप दोनों जब बाइक राइड्स में जाते थे, दोनों एक साथ घूमते थे in a two wheeler maybe you use for safety purposes अच्छा आपके पर्सन या आपके हो सकता है लाइट आईब्रोज हो मतलब फाइन आईब्रोज हो सकते हैं और अपर लिप्स थोड़ा सा शार्प हो सकते हैं। किसका लोअर लिप्स थोड़ा सा ब्रॉड हो सकता है, चौड़ा हो सकता है और आँखें थोड़ा सा लंबा लंबा हो सकता है और फेस राउंड हो सकता है किसी का और रेक्टेंगुलर हो सकता है। किसी कोई ब्रेन से बहुत ज़्यादा सोच रहा है, लॉजिकली सोच रहा है, एक्टिव मतलब एक्टिवली सोच रहे हैं, it's not a passive thinking. आपके पर्सन ऐसे ही कैजुअली बिल्कुल नहीं ले रहे हैं कनेक्शन को। अगर आपको सोचना ऐसा है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपके पर्सन अभी दिमाग को यूज़ कर रहे हैं, स्ट्रेटजीज को यूज, मतलब वो पुट करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से ये कनेक्शन को बिल्ड किया जा सकता है। ओके, एंड ही और she is getting many opinions, लोगों से एडवाइस भी मिल रहा है उनको। बाकी देख लेते हैं। But this is also can be a leopard energy, cheetah और समथिंग जो बहुत ज़्यादा फास्ट भागते हैं। आपके पर्सन का मस्टैच हो सकता है, मूछे हो सकते हैं, या वो बहुत ज़्यादा अच्छे से बियर्ड को रखता है अगर मेल के लिए आप देख रहे हो। ओके, आपको कुछ खबर इस पर्सन आपको इस तरह से चौंका देंगे ना, आप, आपके मुंह ऐसे हो जाएंगे, हाँ ऐसा भी हो सकता है, no no how is it possible, मतलब आप विश्वास ही नहीं करोगे जिस तरह से ये पर्सन आपके सामने आएंगे और कुछ बोलेंगे भी। Okay, scorpion energy is very dominant. मंगल का बहुत ज़्यादा प्रभाव है आपके या आपके पर्सन के चार्ट पे। देखो आपके और आपके पर्सन के इसमें बोल रहे हैं, मैं तो टैरो कार्ड से मैं नहीं देख रही हूँ ना, वरना मैं बोल देती कि किसका है यहाँ पे zodiac sign. But this zodiac signs are related to you और your person. Tarot card से पता चल सकता है because, but this is actually little bit complex to find कि किसका कौन सा साइन है, बट ये रिलेट कर रहा है। ओके, और देखते हैं और हमें क्या क्लूज मिलता है। क्वेश्चन मार्क्स मुझे दिख रहा है, तो कुछ डाउट्स आपके पर्सन का इसलिए है, इनसिक्योरिटीज इसलिए है कि अगर ये एफर्ट्स दिए, ठीक है, अगर हो सकता है ये पर्सन आपको अनब्लॉक भी कर दे कुछ लोगों के लिए, या आप उनको ब्लॉक करके रखे हो, तो उनको लग रहा है किसी भी तरह अगर वो आपके सामने पहुँच रहे हैं, क्या आप उनको वही प्यार दे पाओगे जो पहले की तरह रिश्ता था? अगर नहीं दे पाए तो ये उनका इंसल्ट हो जाएगा। ये पर्सन बहुत ज़्यादा इंट्यूटिवली सोच रहा है, मतलब समझ रहे हो ना आप, this person is not thinking emotionally. मैं बार बार बोल रही हूँ, ये इमोशनल होके कोई डिसीजन लेने वाला इंसान नहीं है। ये अभी एक्टिवली सोच रहा है because his third चक्र और द क्राउन चक्र जो बोला जाता है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुका है, ठीक है। देखो फिलहाल तो ये पर्सन का धीरे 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 आपको this person wants to eat you up, it's like that. Okay, so Capricorn energy is very much dominant also here. Okay, किसी को यहाँ पे बिछुआ that is Scorpio से हो सकता है बहुत ज़्यादा डर है, या हो सकता है स्पाइडर से बहुत ज़्यादा डर लगता है आप लोगों को, और ये पर्सन ने कभी ना कभी आपको डराया होगा। ओके, सम हॉन्टेड इवेंट्स हो चुका होगा, मतलब कुछ मूवीज़ आपने देखा होगा या शेयर किया होगा एक दूसरे के साथ, मतलब आप लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंडली थे as a connection, but somehow there are were problems, या हो सकता है कि रिलेशनशिप स्मूथ नहीं रहा और वो चीज़ आप मिस कर रहे हो, और ये पर्सन भी फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा वो चीज़ मिस कर रहे हैं। किसी को यहाँ पे बिंदीज पहनना बहुत पसंद है फॉर फीमेल, आपको बिंदीज बहुत बड़े बड़े बिंदीज हो सकता है आपको लगाना बहुत पसंद हो, और वो बिंदी वाली तस्वीर या आपके कुछ फेवरेट ड्रेस का फ़ोटो है उनके पास जो वो लगातार देखते हैं। अगर आप फीमेल हो, अगर आप मेल हो तो आ, हो सकता है कि आप उनके photos देखते हो या आपके photos जो है, जो बेस्ट फोटोग्राफ जो कपल फ़ोटो है शायद उनके पास रह चुका है, ठीक है, और वो शायद आपको बताते भी नहीं लेकिन देखते हैं। ओके, ऑल राइट, मुझे लग रहा है कि आ, उनको बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहा है इस वक्त, और जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे maybe it is during the afternoon time और समथिंग लाइक that. ओके, देखो this is this will be during the afternoon time, हो सकता है दोपहर को आप देखो, कभी भी देख सकते हो, but still for some of you, या हो सकता है कि इस रीडिंग को देखने के बाद आप एक आ, आपके WALLPAPER में या कहीं ना कहीं आप एक तस्वीर देख लो सूरज देवता की, मतलब सन की तस्वीर आपके सामने आ जाएगा। ओके, एंड यहाँ पे एल लेटर यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है, L letter I love you शायद वो बोलना चाहते हैं लेकिन डर रहे हैं, हेजिटेशन बहुत ज़्यादा है। फाइनल डिसीजन जो मुझे यहाँ पे लगा कि this person जो भी है, मैं ऐसे ही नहीं बोलूँगी कि तुरंत ले लेंगे decision, but this person is actively involve. अभी उनका एक्टिवली इन्वॉल्वमेंट मुझे दिखाई दे रहा है, जहाँ पे ये पर्सन धीरे धीरे स्टेप वाइज प्लान करके आए, ऐसे ही थोड़ी आ जाएँगे बोलो।
उनको सोचने का तो वक्त आप दोगे ना तो ये पर्सन धीरे धीरे सोचेंगे। And then the person is going to आप देख रहे हो ना कुछ इविल एनर्जीज या इविल एनर्जीज अगर मैं सुपरस्टिशन के बात में अलग सा ही रख दूँ, लेकिन कोई तो ऐसा है उनके इर्द गिर्द स्पेशली कोई मेल मेंबर उनके फ्रेंड उनके कोई भी हो सकता है फैमिली मेंबर्स में से कोई भी हो सकता है, जो करीब नहीं आने देना चाहते, क्योंकि उनको उनको पसंद नहीं है। तो हो सकता है कि ये पर्सन जो है जिनके साथ आपका डीलिंग्स हो रहा है दिस पर्सन इज़ रिच या इनकम बहुत ज़्यादा अच्छा कर लेते हैं, घर को अच्छा से संभाल सकते हैं, अपने छोटे भाई बहन होंगे इनके तो इनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ये भूल जाएँगे अगर शादी कर लेते हैं तो इस डर से ये पर्सन का जो भी है वो जो इंसान फ़ायदा उठाना चाहते हैं, शादी होने के बाद तो वो नहीं कर पाएँगे, आप दोनों अगर एक साथ हो तो वो नहीं कर पाएँगे, इसलिए उनका दखल अंदाजी बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है। Then भी थर्ड पार्टी मे बी ये मेल ना हो के फीमेल भी हो सकता है, कुछ लोग फीमेल जो भी होते हैं उनके अंदर भी कुछ स्ट्रांग मैस्कुलिन कैरेक्टर भी हमें मिलता है, because energy we can not say it particularly this is a male और अ फीमेल, बट मेल एनर्जी काफ़ी स्ट्रांग था, मतलब मैस्कुलिन क्वालिटी हो सकता है इनके मॉम हो सकता है उनके सिस्टर हो जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, उन्हीं का डिसीजन शायद यहाँ पे चलता है। That's why this thing has come. Maybe ये पर्सन जो है वो यंग uh, मतलब बड़े मेंबर है, older, okay, maybe from the brothers और सिस्टर्स, इस तरह से हो सकता है, या यंगर होते हुए भी ये बहुत कुछ संभाल सकते हैं, फैमिली को चला सकते हैं, इनके पास कैपेसिटी है, या ये बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है अपने फैमिली के लिए, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। ये उनका उसको लगता है उनका बिजनेस हो तो ये संभाल रहे हैं। तो फिलहाल तो ये जो इंसान है थर्ड पार्टी सिचुएशन मुझे इस तरह से लग रहा है। और थर्ड पार्टी ये भी है, इनका माइंड सेट है जो ये थोड़ा सा हेजिटेशन कर रहे हैं, बट मुझे दिख रहा था काफ़ी ज़्यादा positive approach towards you. Finally ये पर्सन जो है ना इनडिसीजन होते हुए भी ये पर्सन आपके करीब ज़रूर आएँगे। Okay, so this is all what I had today and clues जो मैंने दिया है शायद वो आपके साथ मैच हो जाए, रेजोनेट। कुछ लोग हो सकता है रेड वेलवेट केक पसंद हो या आपको कभी उन्होंने खिलाया हो, या रेड कलर का कुछ फूड प्रोडक्ट्स, ठीक है, हो सकता है। इट्स जो भी मुझे दिखा आज मैंने आपको दिखा दिया, it was amazing to find out the alien part in this reading. So देख लेते थोड़ा सा टैरो से, जस्ट अ सेकेंड गाइस। हम्म तो देख लेते हैं कि ये पर्सन जो है ना का फाइनल डिसीजन क्या होगा। So what will be the final decision of this person, final decision क्या होगा।
देखो कॉम्पैटिबिलिटी देखो। तो ये पर्सन सोच रहे हैं आप दोनों के बीच में जो फासला आ चुका है एक्वेरियस जेमिनी लीब्रा हो सकता है आप या आपके पर्सन हो, जो भी है। ठीक है तो यहाँ पे देखो लाइट ग्रीन मैंने आपको बताया था कलर में तो यहाँ पे भी लाइट ग्रीन कुछ आया। चिड़िया यहाँ पे बहुत ज़्यादा आया, जैसे मैंने आपको बताया। रेड वेलवेट केक का मैंने उदाहरण दिया था तो रेड कलर का कुछ जैकेट यहाँ पे आ रहा है। ओके सो मुझे लग रहा है फासले ये पर्सन चाहते हैं मिट जाए, ठीक है? क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा याद आ रहा है आपका। दूसरा चीज़ देख लेते हैं ये पर्सन बिल्कुल क्या चाहते हैं, okay? Okay next is that देखो ल्यूमिनोसिटी मैंने बताया था कि सन का एनर्जी है तो ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा चमकते हुए दिख रहा है, ठीक है? इनको लग रहा है आपके साथ कनेक्शन होने से बहुत बेहतरीन होगा ज़िंदगी। Luminosity indicates the positive things in our life ठीक है? और यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि चाहते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए रिलेशनशिप सब कुछ चीज़ सुधर जाए। मैंने आपको बताया था कि आईब्रोज हो सकता है कि थीन तो इस तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है? और मुझे लग रहा है आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा सेक्सुअल भी हो रहा है आपके लिए okay next is that third दिख रहा है मुझे। डिवाइन मैस्कुलिन मैंने आपको क्या बताया था? कोई ऐसा पर्सन इन्वॉल्व हो सकता है जो स्ट्रांग मैस्कुलिन करेक्टर में हो, ठीक है? ये खुद ये हो सकता है या इनके कोई हो सकता है जो आप दोनों का अलग करने की कोशिश करे, लेकिन ये पर्सन आपके डिवाइन मैस्कुलिन है। यहाँ पे जो मुझे लग रहा है, ये आप ही के पर्सन है, डिवाइन काउंटर पार्ट है ये, ठीक है? इनके अंदर जो शक्ति है बहुत मतलब जैसे बोल रहे हैं ना, साधारण नहीं है इंसान, ठीक है? Unique connection is it and you have to feel the connection. ये पर्सन मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ये पर्सन अपने जो है ना एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा वाकिफ है। यहाँ पे देखो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन का एनर्जी हो सकता है, this person can be Leo और you can be Leo, whatever be it is. तो जो भूल भुलैया में ये पर्सन फंस गए थे उससे ये निकालने की कोशिश करें और आपके तरफ एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन ये ज़रूर लेंगे। देखो बॉटम ऑफ द डेक आया है the silver waterfall. Silver waterfall का मतलब ये है कि आप जो चाहते हो, ठीक है, वो waterfall, water always means the Cancer Pisces Scorpio energy, जहाँ पे एक हीलिंग एनर्जी है, जहाँ पे यहाँ पे इस, इस जो रिश्ता है ना ये सुधरने वाला है, इसमें शांति आने वाला है। जैसे पानी पीने से हमें, हम अगर प्यासे हैं तो हमें शांति मिल जाता है, तो इस रिलेशनशिप में भी peace will be restored, everything will be balanced and difficult समय अगर चल रहा है तो definitely it will be over. Difficult समय जो है ना वो खत्म होगा एंड आपको उम्मीद बिल, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, because you are love birds, you are definitely about to fly with each other, ठीक है। भले ही डिफरेंस हो बैकग्राउंड में, स्टेटस में, रिलीजियन में, कम्युनिटी में, true love never decides okay unconditional love होते हैं वो। अगर आप सोच रहे हो कि वो बहुत ज़्यादा रिच है और वो सोच रहे हैं आप बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हो तो रिलेशनशिप में बैलेंस नहीं है। रिलेशनशिप तभी बैलेंस होता है गाइस जब आप दोनों ही समझोगे कि दोनों ही बराबर हो you both are equal तो यहाँ पे मुझे लग रहा है हीलिंग अभी भी बाकी है। So the time is definitely there and best days are yet to come अभी भी अच्छा समय आने के लिए बाकी है। So this is all about today's reading I hope you like it and if you like please do subscribe share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. Thank you guys.